नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel HVS Studies पे। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Books and Authors के ऊपर। Books and Authors जो होता है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है हर एक एग्जाम के लिए। इनके ऊपर आपको हर एग्जाम में क्वेश्चन जरूर मिलेंगे, काफ़ी बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस वीडियो में हम टॉप 25 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे Books and Authors के ऊपर। ये सभी जो क्वेश्चंस रहेंगे ये Current Affair के ऊपर रहेंगे। अभी जो हाल ही में बुक रिलीज करी गई है या फिर जो अभी हाल ही में बुक लॉन्च हुई है उनके ऊपर इस वीडियो में हम क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। तो ये जो वीडियो रहेगी काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम अपनी वीडियो, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। Who is the author of the book Chronicles of Change Champions? तो क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस जो बुक है इसके ऑथर कौन हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा स्मृति ईरानी। तो स्मृति ईरानी जो है, जो कि चाइल्ड एंड डेवलपमेंट मिनिस्टर हैं इंडिया की, उनके द्वारा लिखी गई है क्रॉनिकल्स ऑफ चेंज चैंपियंस। तो इंपॉर्टेंट बुक रहेगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। Who is the author of the book Overdraft Saving the Indian Savers? तो saving the Indian saver overdraft जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा उर्जित पटेल। तो उर्जित पटेल जो है ये फॉर्मर गवर्नर रह चुके हैं रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के, इनके द्वारा बुक लिखी गई है overdraft saving the Indian savers. तो ये जो है ये भी एक इंपॉर्टेंट बुक रहेगी। ये जो क्वेश्चंस होते हैं डायरेक्ट एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं ऑथर्स के ऊपर, तो ये जो है इसमें आपको एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, ये डायरेक्ट आपको क्वेश्चन याद रखने हैं कि बुक का नाम और उसके साथ ऑथर का नाम। अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। The book Karam Yodha Granth has been inspired by whose life? तो करम योद्धा ग्रंथ जो बुक है वो किसकी लाइफ पे बेस है, किससे इंस्पायर है? तो हमारा आंसर हो जाएगा नरेंद्र मोदी। तो नरेंद्र मोदी जो है, जो कि करंट प्राइम मिनिस्टर हैं इंडिया के, उनकी लाइफ से इंस्पायर्ड है करम योद्धा ग्रंथ। अब ये जो बुक है करम योद्धा ग्रंथ, ये किसके द्वारा रिलीज करी गई थी या फिर विमोचन जो करा गया है करम योद्धा ग्रंथ का, वो किसके द्वारा करा गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अमित शाह। अमित शाह जो है, जो कि प्रेजेंट होम मिनिस्टर हैं इंडिया के, उनके द्वारा रिलीज करी गई थी करम योद्धा ग्रंथ, जो कि बेस्ड है नरेंद्र मोदी की लाइफ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the book An Era of Darkness the British Empire in India? तो An Era of Darkness the British Empire in India, ये जो बुक है इसके ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर होगा शशि थरूर। तो शशि थरूर जो है, जो कि लोकसभा मेंबर भी हैं, तो इनके द्वारा बुक लिखी गई है An Era of Darkness the British Empire in India. तो ये आपको याद रखना है। Who is the author of the book Legacy of Learning? तो लीगेसी ऑफ लर्निंग जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सविता छाबड़ा। सविता छाबड़ा जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है legacy of learning.
Who is the author of the book the India Way strategies for an uncertain world? तो ये जो बुक है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, the India way strategies for an uncertain world. तो ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा एस जयशंकर। तो एस जयशंकर जो हैं, जो कि हमारे फॉरेन एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं इंडिया के, उनके द्वारा बुक लिखी गई है the India way strategies for an uncertain world. तो ये आपको याद रखना है। Who is the author of the book Invincible a tribute to Manohar Parrikar? तो invincible a tribute to Manohar Parrikar जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तरुण विजय। तरुण विजय जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है invincible a tribute to Manohar Parrikar. Manohar Parrikar जो है ये पूर्व सीएम रह चुके हैं गोवा स्टेट के, तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the book my life my mission? तो ये जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है, माई लाइफ माई मिशन? तो हमारा आंसर हो जाएगा बाबा रामदेव। तो बाबा रामदेव जो है, जो कि योग गुरु हैं इंडिया के, उनके द्वारा लिखी गई है my life my mission. Who is the author of the book Lal Bahadur Shastri politics and beyond? तो Lal Bahadur Shastri politics and beyond जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा संदीप शास्त्री। तो संदीप शास्त्री जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है Lal Bahadur Shastri politics and beyond. इसको याद करने का तरीका रह सकता है आपके पास कि शास्त्री जो है दोनों में कॉमन है, तो इससे आप याद रख सकते हैं कि लाल बहादुर शास्त्री की जो बुक है ये लिखी गई है संदीप शास्त्री के द्वारा। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is the author of the book Savarkar echoes from a forgotten past? तो Savarkar echoes from a forgotten past जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विक्रम संपत। विक्रम संपत जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है Savarkar echoes from a forgotten past. तो ये भी आपको याद रखना है। Who is the author of the book hop on my adventures on boats train and planes? तो hops on my adventures on boats trains and planes जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। रस्किन बॉन्ड जो है ये बहुत फेमस ऑथर हैं इंडिया के। तो इनके, इनकी काफ़ी सारी फेमस बुक हैं जो कि अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं, जिनमें एक इंपॉर्टेंट बुक रहेगी इनकी hop on my adventures on boats trains and planes. तो ये आपको याद रखना है। Who is the author of the book Wuhan diary dispatches from a quarantine city? तो Wuhan diary dispatches from a quarantine city जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा फैंग फैंग। फैंग फैंग जो है ये एक चाइनीज ऑथर हैं, इनके द्वारा बुक लिखी गई है Wuhan diary dispatches from a quarantine city. तो कोरोना वायरस के टाइम पे जो वुहान को क्वारंटाइन कर दिया गया था, वुहान सिटी को, उसके ऊपर ये बुक लिखी गई है फैंग फैंग के द्वारा।
Who is the author of the book Back Stage the story behind India's high growth years? तो back stage the story behind India's high growth year जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मोंटेक सिंह आहलूवालिया। मोंटेक सिंह आहलूवालिया जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है। ये जो है एक इंडियन इकोनॉमिस्ट हैं। बाकी जो आपको तीनों ऑप्शंस दिख रहे हैं ये भी इंडियन इकोनॉमिस्ट्स हैं। तो ये जो है मोंटेक सिंह आहलूवालिया इनके द्वारा बुक लिखी गई है back stage the story behind India's high growth years. तो ये भी इंपॉर्टेंट बुक रहेगी। Who is the author of the book Shuttling to the Top the story of PV Sindhu? तो पीवी सिंधु जो है, जो कि बैडमिंटन प्लेयर हैं इंडिया की, उनके ऊपर एक बुक लिखी गई है shuttling to the top the story of PV Sindhu. तो इसके ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा वी कृष्ण स्वामी। वी कृष्ण स्वामी जो है ये ऑथर हैं shuttling to the top the story of PV Sindhu के। इसमें पीवी सिंधु जो है उनकी स्टोरी के बारे में बताया गया है, उनकी लाइफ स्टाइल के बारे में बताया गया है। Who is the author of the book My Encounters in Parliament? तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बुक है, माई एनकाउंटर्स इन पार्लियामेंट जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बालचंद्र मुंगेकर। बालचंद्र मुंगेकर जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है my encounters in parliament. Who is the author of the book Mind Master winning lesson from a champion's life? तो Mind Master winning lessons from a champion's life जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विश्वनाथ आनंद। तो विश्वनाथ आनंद जो है ये इंडिया के पहले ग्रैंड मास्टर थे। ये जो है चेस प्लेयर हैं, इनकी, इन्होंने अपने ऊपर एक बुक लिखी है जिसका नाम है mind master winning lessons from a champion's life. तो ये आपको याद रखना है। Who is the author of the book Being Gandhi? तो बीइंग गांधी जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा पैरो आनंद। पैरो आनंद जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है being Gandhi. Who is the author of the book Shivaji in South Block the unwritten history of a proud people? तो Shivaji in South Block the unwritten history of a proud people जो है ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा गिरीश कुबेर। गिरीश कुबेर जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है Shivaji in South Block the unwritten history of a proud people. अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा। Who is the author of the book Missing in Action the prisoners who never came back? तो missing in action the prisoners who never came back जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चंद्रसुता डोगरा। चंद्रसुता डोगरा जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है mission in actions the prisoners who never came back. तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक रहेगी आपके एग्जाम के लिए।
Who is the author of the book Lockdown Licence? तो लॉकडाउन लाइसेंस जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा शोभा दी। शोभा दी जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है लॉकडाउन लाइसेंस। ये जो है इंडिया की काफी फेमस ऑथर हैं, तो इनकी बुक जो रहेगी ये भी इंपॉर्टेंट रहेगी। Who is the author of the book Professor B B Lal India Rediscovered? तो Professor B B Lal India Rediscovered book जो है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा प्रहलाद सिंह पटेल। प्रहलाद सिंह पटेल जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है Professor B B Lal India Rediscovered. Who is the author of the book A Song of India? तो आ सॉन्ग ऑफ इंडिया जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक रहेगी। तो हमारा आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड। तो हमने पीछे ही डिस्कस करा था रस्किन बॉन्ड के बारे में। तो रस्किन बॉन्ड जो है इनकी एक और ये इंपॉर्टेंट बुक है जो कि रहेगी a song of India. Who is the author of the book Masiha Modi a tale of great expectations? तो Masiha Modi a tale of great expectation जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा तवलीन सिंह। तवलीन सिंह जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है Masiha Modi a tale of great expectations. तो ये जो बुक है ये मोदी के ऊपर है, नरेंद्र मोदी जो कि करंट प्राइम मिनिस्टर हैं इंडिया के। तो ये भी इंपॉर्टेंट बुक रहेगी। Who is the author of the book the Unquiet River a biography of the Brahmaputra? तो ब्रह्मपुत्र रिवर जो है उसके ऊपर ये बुक लिखी गई है जो कि है the Unquiet River a biography on the Brahmaputra. तो ये किसके द्वारा लिखी गई है? तो हमारा आंसर हो जाएगा अरूपज्योति सैकिया। अरूपज्योति सैकिया जो है इनके द्वारा बुक लिखी गई है the Unquiet River a biography of the Brahmaputra. तो ये जो सभी क्वेश्चंस थे इनमें से कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है, सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं एग्जाम के लिए। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों।